अंत तक तैयार होने वाला राम मंदिर कुछ ऐसा दिखाई देगा। इसकी लंबाई 270 फीट, चौड़ाई 145 फीट और ऊंचाई 141 फीट होगी। मंदिर की बनावट को अच्छे से समझने के लिए खाली ज़मीन से शुरुआत करते हैं। सबसे पहले करीब 25 फुट ऊँचा फाउंडेशन स्टोन होगा। उसके ऊपर 6 फीट ऊँचा छोटी डिज़ाइन में चबूतरा होगा। उसके ऊपर 16 फुट 3 इंच की ऊंचाई के 106 पिलर्स लगेंगे। रामलला की भव्य मूर्ति इस गर्भगृह में विराजमान होगी। गर्भगृह के चारों तरफ़ परिक्रमा लगाने की जगह होगी। उसके बाद पहली मंजिल का चबूतरा होगा। उसके बाद 14 फुट 3 इंच ऊंचाई के 106 पिलर्स पहली मंजिल पर भी लगेंगे। उसके ऊपर छत और गुंबद होंगे। पर ध्यान देने वाली बात है ये शिखर, जो कि पैंसठ फुट तीन इंच का होगा। और इसके ऊपर भगवान राम के नाम का झंडा फहराया जाएगा। इस प्रकार देखा जाए तो मंदिर में कुल 212 पिलर्स होंगे। हिंदू माइथोलॉजी के मुताबिक हर एक पिलर में 16 मूर्तियाँ डिज़ाइन होंगी, जो कि हिंदू देवी देवताओं की होंगी। मंदिर में एंट्री टोटल पाँच जगह से हो पाएगी, लेकिन मेन एंट्री इस जगह से होगी जिसे सिंह द्वार बोला जाएगा। पूरे मंदिर में कुल 24 दरवाजे होंगे, जिनकी चौखटें संगमरमर के पत्थर से बनाई जाएँगी। जो मेन दरवाज़ा होगा, वो मकराना के सफ़ेद संगमरमर के पत्थर से बनेगा। राम भगवान की मूर्ति ग्राउंड फ्लोर पर स्थापित की जाएगी और फ़र्स्ट फ्लोर राम दरबार के लिए होगा। मंदिर के मुख्य पाँच हिस्से होंगे। सिंह द्वार नृत्य मंडप, रंग मंडप, कौली, गर्भगृह और परिक्रमा। मंदिर में कुल 330 बीम का इस्तेमाल किया जाएगा। पूरे मंदिर में कहीं भी स्टील का इस्तेमाल नहीं होगा, क्योंकि मंदिर को भव्य बनाने के लिए भरतपुर राजस्थान के पत्थरों को बारीकी से तराशा जाएगा और सिर्फ़ उन्हीं पत्थरों का उपयोग होगा। मंदिर का लगभग 70 परसेंट काम पूरा हो चुका है और बचा हुआ काम पूरा होने में तीन चार साल और लगेंगे। चंद्रकांत सोमपुरा ही वो शख्स हैं जिन्होंने राम मंदिर का डिज़ाइन और मैप तैयार किया है। खास बात यह है कि गुजरात में स्थित भव्य सोमनाथ मंदिर का मैप और डिज़ाइन इनके ही दादाजी ने बनाया था। ये राम मंदिर का मैप और मॉडल सोमपुरा जी ने नब्बे के दशक के शुरुआती सालों में बनाया था, जिसे उस समय भावी संतों ने और विश्व हिंदू परिषद ने स्वीकार किया था।
ये जो बाउंड्री के अंदर का एरिया आप देख रहे हो, ये करीबन छह एकड़ ज़मीन है। चंद्रकांत सोमपुरा ने पूरा नक्शा छह एकड़ में इसलिए तैयार किया क्योंकि 2.77 एकड़ ज़मीन तो सुप्रीम कोर्ट ने दे ही दी है और बची हुई सवा तीन एकड़ ज़मीन वो भी उपयोग में ली जा सकेगी जो सरकार के अंडर है। वो इसलिए क्योंकि जो 67 एकड़ ज़मीन सरकार के अंडर है, वो अलग अलग ट्रस्ट की है। इस 67 में से सबसे ज़्यादा यानी कि 42 एकड़ ज़मीन सबसे बड़े ट्रस्ट राम जन्मभूमि न्यास की है। ये ज़मीन पिछले कई सालों में राम जन्मभूमि न्यास ने विवादित ज़मीन के आसपास रहने वाले लोगों से खरीदी थी। राम मंदिर के चारों तरफ़ चार छोटे छोटे मंदिर और होंगे, जिसमें भरत मंदिर, लक्ष्मण मंदिर, सीताजी मंदिर और गणेश जी का मंदिर होगा। भव्य राम मंदिर के जस्ट सामने एक बहुत बड़ा विजय स्तंभ होगा। मंदिर के डायमेंशंस को अच्छे से समझने के लिए ये याद रखें कि मंदिर के सामने खड़ा हुआ छह फुट का आदमी कुछ ऐसा दिखाई देगा और मंदिर की साइड एंट्रीज पे खड़ा हुआ छह फुट का आदमी कुछ ऐसा दिखाई देगा। मंदिर से हटके थोड़ा बाईं ओर चलें तो इस जगह पर कथा कुंज भी होगा। इसमें टोटल चार जगह से एंट्री पॉसिबल होगी। रामकथा, महाभारत, रामायण, रामलीला जैसे स्टेज प्लेज के लिए यह जगह तैयार की गई है। इसके थोड़ा सा बगल में इस जगह पर रिसर्च सेंटर भी बनाया जाएगा। अगर मंदिर के दाईं ओर चलें तो इस जगह पे स्टाफ क्वार्टर्स होंगे। इसके अलावा ये जो अदर बिल्डिंग्स हैं, ये आने वाले भक्तों और दर्शकों के लिए धर्मशाला और भोजनशाला के लिए तैयार की जाएँगी। ये पूरी ज़मीन मज़बूत फेंसिंग से प्रोटेक्टेड होगी और इस राम जन्मभूमि में घुसने के लिए ये चार मुख्य द्वार होंगे।